परिच्छा के चरण में इस बार एक मैया ध्या जोड़ दिया गया है आप लोग में 18 सब्जेक्ट में रिजिनिंग का इसे तर्ग सक्ति के नाम से हम लोग जानते हैं तो रिजिनिंग पांच नमबर के दिये हैं और यह पांच नमबर आप आसानी से प्राप कर सकते हैं यह से पड़ा होगा तो यहां आप पढ़ने में बहुत कांशों में बहुत आसानी से आप लोग सिख लेंगे बस कुछ करना नहीं है थोड़ा सा दिमाग करें इस्तिर करना है बाकि चीज़े अपने आप क्लिर हो जाएंगी और पांच के पांचों नमबर आप प्राप्त कर सक बस थोड़ा सा दिमाग लगाना बागी सब कुछ बेतर होगा रही बात अब लिखित परिच्छा की बैच चुरू हो गई है और मैं 40 दिन में सभी सब्जेक्ट अपने सभी अध्यातुकों के साथ मिलकर मैं खतम कर दूंगा और 8000 कोस्चन का संग्रह है प्लस रिजिनिंग कर दिन ज्यां के सास्थ सा जो बुद्धिलप्दी होती है जो बुद्धिलप्दी के सास्थ हमारे अंदर तर तर्घ करने की चमत नहीं कोडिंग कि नाम है आपका कोडिंग डिकोडिक कूट लेखन वाचर या कूट लेखन मनिच से कहा जात अंगरेजी में कोडिंग और डिकोडिंग कोडिंग कोडिंग को अगर हम लोग पहेंगे तो इसको हम लोग समझने वाज में तीन अध्याज जोड़ेंगे एक समानतर सेड़ी फिर एक आता है लुट्वदों को भरना एक होता है क्लासिदिकेशन वर्गी करना तो लेकिन अगर आप थोड़ा सा दिमाक लगाएंगे हमा माला और यहां से अगर आप पढ़ेंगे यहां से आपके दो नंबर फिट्स है पके जो हरसाल पुछे जाते हैं जो भी जाम हो अगर उसमें रिजिनिंग को सेलवस को जोड़ा गया है तो वड़ माला अंग्रेची वड़ माला को जरूर पुछता है इसे कहा जाता है कोडि इसमें पर सबसे पहले हम लुक करेंगे एस एले के जब तक लिखेंगे आप लिशेंगे आप लिशेंगे तो यह अंग्रेची वड़वाला में 26 अच्छर होते हैं इनी 26 अच्छर को हमें पढ़ना है यहीं से हमारे रिजिनिंग की शुरुआत होगी कोडिंग और डिकोडिंग तो इसमें क्या करना होगा सबसे पहला काम जोगा आपको इसके नंबरें व्याद कर लिए पहले जान लेते हैं इसके बारे में अंग्रेची वड़वाला में 26 अच्छर होते हैं 26 अच्छर में ए से सुरुआत होता है जड़ पे खतम होता है इसमें भी दो होते हैं वावल और कंसोनेंट वावल माने हिंदी में स्वर कहते हैं को वैंजेर कहते हैं माने वावल और कंसोनेंट होते हैं तो एक पर सिधा सिधा पुछता है कि अंग्रेची की वर्माला इसकी सुरुआत वावल से होती है और कंसोनेंट से हतम होती है ए वावल होता है और जड़ कंसोनेंट होता है कितने वावल हैं अंग्रेची वर्माला में कुछ कुल पांच हैं कौन वो यू यह बाकी 21-21 ने Іप और कभी-कभी लोह कर सक्वेश्ग कि डिफ्रेंस पांट तो तो A वावेल और B पॉंसोनेंट है, याद रखिएगा, A स्वर होता है, और B क्या होता है, वेंजन होता है, तो आपको स्वर मैं गया, अब इसकी हमें नमबरी ही याद करना होगा, जैसे अब कोई भी नमबर कुछे, इसी क्या होगा, ती का 20 पर है, जै 10 पर है, क्यों 17 पर है, इस तरह हमें सारे का नमबरी ही याद करना होगा, यह आपको याद करने होगे, और इसका भी तरीका याद करने का, कैसे, पुछे क्या हैं, आपको याद रहा है, गय। बीच पे टी है, तेरह पे यम है, देखे कैसे, मैं को रिकर दे रहा हूँ, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, आज, नो, दस, आप लोग भी कर लिए, 11, 12, 13, आप लोग भी कर लिए, आप को याप करने हैं, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 15, 22, इस प्रकार ये 26 के आप लिखेंगे असके उपर उसकी नमबरी है, अब यहां से पुछिए, चाहिए बाई, नमबर पुछिए, चाहिए बाई, अल्फावेट पुछिए, परदीब जी, पंद्रपे ओ है, बता है, पुछिए, अधान अधान जांगा, बता है, कि के ग्यारथ है, क्यों 17 है, यू, अभी टी यू 21 है, अब देखें कैसे याद करते हैं, यह आप लिख लेंगे, लेक्ने पाद याद करने में समस्य आईगी, तो याद करने का ट्रेक निचे दिखते है, बले इस याद करेंगे इजो टी, जो ती इस एकरे में इस एक रिवाने देखें पास पे जैसे आपने पूछा यू तो टी के बाद यू किसने होगा अगर वाई पचीस पर है जो तो कितना है 15 तो कितने पर त्रीयों दिस और यो तरीका देखते हैं यह कुरू से आप देखते हैं अब देख्यां से चला सुन करते हैं यह उसे इसे इसे दिखता इसको परण देखा इसको परण गए यह हो गया चाहिए जी अर उसकी पेट में चापकु लगा जी जी मतमतल में क्योंडियों चृत पैक न होंडियों इसे ही फूरा resurrection वह तो पूरा थीक ही देखते है कि देखे साथ पर सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब और यह भी को चलिए यह बोगया आठ पर अइब को आई माने नहीं कि दली ने लिखी इसको मीटाथ इस आई आई बराबर नाई अगा नौ पर ऑगि नौ पर आई नौ पर मिटाएश्क तो लेंगे ज्टाइश यह दस पर मैंने बता दी जोटी में ज्टेश पर आदेश्क यह एक दो टांग निकले लिए एक तांग पार एक नीचे इतरा हो गया गया है ये किदरे टाहिए? एक टाह्ग उपर निपला एक टाह्ग? यही बिटाह आने चाहिए यह दणीज दिखें यह कैष्ट, कैष्ट गुपर एक टाँ नीचे गया रहा है अगर एक टाँ मीचे लटकादिये के बाद एक टांग भावागा है एक टांग इचे घिज दिए 12 हो गया इए 12 हो गया ठीक शॉआ महारा ने चलिए और आगे दिखते हैं अब यंक का कितरा हो गया यंग बराबर इसको पलट देदे टांग डांग पर ठीक देंगे जो जागा ये डबलू तेज़ यंग क्या है तेरा पे टांग पलट दिए हाँ जरी आवाते हैं कि अ कि अपक्षा औरेंज पदा जी ओजिति फेंफ में अले अब हमने देखा था निदिए यह यह यां किकशा था यह यह इस यह रखार यह बराबर आबर टेश्य इसको पाए कर दिए हमें अपको और इसे आखर दी यह मुंक्तित दीए सोलड़क न पूरा यह हो गया है सब्सक्राइब को पांच दस बंद्रह पचीस पांच दस बंद्रह वीश पचीस पांच पर लिखा है अब क्यों बदार इसके पेड़ में शापू लगा है आर यानते हैं आज क्या तो थे एक निखा फिर आण बना दिया है अठार है वह एक लिखा नदिखा अठार है अठार है भाइन अठार है अठार है सब्सक्राइब हमें है यह ए समय है नहीं गूमा है उन्हीं चाहित दिख रहें सद्धियों गूमा होगा है त्क टीफा ट्वेंटि ट्वेंटि मैंच है वाने वीच जोगा 2020 मैंच मने टींट सारीब इस अब इस अब टूलोटा उटाग फेक दिए उपर जब गोलां से बेके तो 11 उपर किये तो 21 कांग पो शप्ता दिया दो तो देखे के में कितनी थी के में एक टांग दो टांग निकली थी ज्यारा और दोनोटांग उपर कर दिया तो बाइ तोड़ दिया जाने बाइस को तोड़ दिया जाने बाइस को एक यह तो नहीं क्या हो गया बाइस हो गया अब यह अब लेकर आईसे काट नोच चाल चाल पिश्य काट देखें जोविश्य को बता चुकिए यहां का तेरा डबलू करते ही सब्सक्राइब लिए फिर को पता है वाई पतीस पे जेंड तो यह इस तरह यह जाओ आपको याद करने हैं और कैसे याद करेंगे वागत की जिम्मेदाई मेरी तरह याद करेंगे जैसे ज़िका 1 वाई का दो यक्स का दी डबलू का चाइस तरह करेंगे जीका पांच यू का छे साथ साथ है है नो बड़र करेंगे चली उटा नम्बर इस अरह न देग करेंगे यह और यह देंगे एर है अन्व के रोंग्यां चलंगा चलंगा पंदर सोट करता है हैं ग्यां फिल्स थी वाईस थेज चवव़ईस पचीस चब्स कि यह दिखिए आज से लिए गार्ट कि लिखित परिच्छा में यहां से कोचन आने हैं और आपके कोचन सही होने चाहिए गलत ही होने चाहिए क्योंकि यहां से आपके नंबर फिक्स है और यहां से आपके गलत नियुक्त कि हमारे पास 40 दिन है हम अपना एक घंटा बरवाद नहीं करेंगे एक लोग पढ़ेंगे दुभी पढ़ाएंगे दस लोग रहेंगे तो दी क्योंकि हमारा सेडूल बन चुका है कि 40 दिन में फोर कुछे से और नौप यह उधार से 18 पे दर खरोग एधार से 22 पर उधार से 5 पर नहीं करिए नहीं देखके नहीं बता है आगे यापशी को और उससे रहिए हैं गोदेँ अधर से 3 तक थे अ बस ठीक है ऐसा सब्सक्राइं आशा थोलित फुलीए पर अफ्या अपना निकल द पूछी प्रतित यह पी उदार से हो जाए गार्ट ते जार्ग यह एक यह एक यह एक यह रही और ती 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 उद्धार इस पीश पर इस प्रतिट वार्ट इस चलिए आप देखे कैसे करता हूं अगर उपर की नंबरिंग आपको याद फूंच रहा है सब्टाइस सब्सक्राइब पूछा ती कि इसे पूछा यह उदर से पांच पर तो 27 से पांच गया वाइस उदर अगया अग्यारा इस प्रेट निकालना है माने किसी भी डिजीट का उपर निचे का अंग जोड़ेंगे उसका योग सजव 27 आएगा उदर से किसी भी नंबर का उपर लीचे जोड़ेंगे उनका योग सद्याओ 27 आएगा तो यह था कोड़ी निकोड़ी को सबजने का तरीका यहीं से शुरुआत करेंगे यह चीजी आपको मालूप होगी और इसी क्याधार पर आप लोग जा करेंगे इसके क्रम को जानेंगे समझेंग है और पढ़ेंगे शाज मैं इतना पुलो को वह है इसी आधार इसी को बेस्स बढ़ाके हम लोग करेंगे कि यह सबसे बड़ा आधार है अगर यह समझ में नहीं आगा तहुम लोग क्रश्न को साल्व नहीं कर पाएंगे और आगे देख लेते हैं अगर हम शुरुआत करते अब घड़ी के दिशा में नमबर बन रहे हैं घड़ी की पिप्रिशा में एंटिक्लाकवाइज वामा अज बाद सेलबस में घड़ी भी है माने जहां खतम होगा उसके आगे कर बढ़ना है जड़ी खतम होगा फिर एस स्रीज शुरूर आगी कहने का मतलब यह पूरी स्रीज एस लेके जड़ के बीची सदेव चंती रहती है इसका नमबर आपको याद रखना है अगर इसकी नमबर आपको याद है तो आपके लिए व तब तक के रिए आप सभी लोग इसको तयार कर लिजेगा याद कर लिजेगा जो चैसे सवन में नहीं आएगा वो पूछ लीजेगा मैं आपको बता दूंगा क्योंकि बीना इसके यह आधार है बीना आधार के बिलिंग नहीं बना जा सकती यह पोडिंड डिकोडिंग की शुरूआत है जहांसे आपको याद करना है इसी के आधार पर हम सारे अध्याय को लगाएंगे और जितने भी इसमें जुड़े अध्या है प्रस्न को सावड़ करेंगे दो परस्त नहीं से फिक्स है जो लिखित में पूछे गया तो अगर परिच्छा में आगर रिजिमी क आपका कम हुआ इस बात को भी आप नोडिस करते लेगा क्योंकि आपको परिच्छा होनी है और एक कई तारिक से बैच चलेगी 31 दिसम्बरता है मातर 40 दि जलेगी और सटेक संडे सट्राटे पूरा मिला कि मैं आपको 40 का अच्छा उप्लवद कराऊंगा और आप कैसे जु हो गई है अगर आप जुनना चाहते हैं 630 6374 367 पर जोड़ सकते हैं और आपको पता है प्रदेश की सबसे बहतर टीम मेरे पास है और बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं सर फीस कितनी लेंगे अरे आप से फीस नहीं आप कुछ यह सा सेलेक्शन कराएंगे कि नहीं तो मैं स सब्सक्राइब करने में अपना समय मत गवाइए कहा है यह मत देखिए वहाँ इतना है यही करते करते चाले दिन बीन जाएगा और फिर वही क्योंकि इस परिच्छा में मात्र 58,500 लोग सेलेक्ट होंगे और कम से कम तीन लाख लोग कालिफाई करेंगे तीन लाख से आने का मतलब प्योर है और उनसे आपके लड़ाई है तो सीधी सी बात है अगर आप बरगेनिंग चक्कर पढ़ेंगे और कोचिंग का चक्कर लगाते रहेंगे खुशते रहेंगे तो फिर भाइडाम क्या होगा आप भेतर मुझसे जानते होंगे तब तक के लिए आप सभ आप